नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो मेरे यूट्यूब चैनल Biswas Gardening। दोस्तों मैं आज आप लोगों से custard apple plant के बारे में थोड़ा सा जानकारी शेयर करने वाला हूं, तो वीडियो में आखिर तक बने रहेगा। दोस्तों ये जो आप प्लांट देख रहे हो ये करीब आठ या दस महीने का ही एक प्लांट है और मैं नर्सरी से ला के डायरेक्ट ये दस इंच का पॉट में डायरेक्ट लगाया था और उसी पॉट में अभी तक ये प्लांट है, आप देख सकते हो यहाँ पर। दोस्तों ये जो प्लांट है ये ग्राफ्टेड वैरायटी का एक प्लांट है।
ना।
मैंने इस प्लांट को ग्राफ्टेड चूज़ किया इसलिए क्योंकि ये बीज से तैयार किया हुआ पौधा करीब पाँच या छः साल ले लेता है अपने प्लांट में फ्रूट देने के लिए, और वो प्लांट बहुत बड़ा भी हो जाता है, उसे उस प्लांट को पॉट में करना थोड़ा मुश्किल होता है, तो वो बात मैं ध्यान में रखते हुए मैंने इसे ग्राफ्टेड चूज़ किया। दोस्तों ये जो थाई वैरायटी होता है ये बहुत हैवी बेयरिंग फ्रूट देने वाला वैरायटी होता है। आप लोग इसे आराम से अपने गार्डन में कर सकते हो। दोस्तों आप ये जो प्लांट आप देख रहे हो ये प्लांट मैंने नर्सरी से जब लाया था तब इसे डायरेक्ट इस दस इंची का पॉट में सेवेंटी परसेंट गार्डन सोइल और बाकी थर्टी परसेंट वर्मी कंपोस्ट और गोबर से ही इसमें लगाया था। आप लोगों को जैसे कि पता है मैंने हर एक प्लांट ऐसे ही तैयार करता हूँ, सेवेंटी पर सेवेंटी थर्टी या कभी-कभी मैं इसे फिफ्टी फिफ्टी भी करता हूँ। तो इस प्लांट में मैंने सेवेंटी थर्टी का रेशियो चूज़ किया था, तो बढ़िया ग्रो हो रहा है, आप लोग देख सकते हो। दोस्तों हो सके तो आप, आप भी अपने गार्डन में जब कोई भी प्लांट ऐसे करोगे तो इसे जैविक तरह से करने की कोशिश करो, क्योंकि जैविक तरह से करने आ, जो प्लांट किया जाता है उस प्लांट का ग्रोथ थोड़ा सा स्लो रहता है, लेकिन बढ़िया होता है ग्रोथ, है ना, हमेशा ही मतलब आ, एक तरह से ग्रोथ होता रहता है। तो आप लोग कोशिश करो कि आप लोगों का जितना भी प्लांट हो जैविक तरह से करने का कोशिश करो। मैं भी वही करता हूँ, आप लोग देख सकते हो मेरा प्लांट का ग्रोथ कितना अच्छा है। और, और दोस्तों इस प्लांट को जब से मैंने लगाया था इस पॉट में, उस उसके बाद मैंने दो या ढाई महीने के बाद से इसे गोबर की खाद और वर्मी कंपोस्ट के अलावा मैंने इसमें पंद्रह बीस दिन के अंतर अंतर इसमें सरसों का खोल देना, सरसों का खोल भिगो के जब पानी होता है वो पानी देना शुरू कर दिया था। बाकी इसमें बीच बीच में कभी-कभी माइक्रो न्यूट्रिएंट भी स्प्रे करना पड़ता है, क्योंकि ये बहुत छोटा सा पॉट में है और उसी पॉट से ये न्यूट्रिशन भी अपना ऑब्जर्व करता है। तो प्लांट का न्यूट्रिशन का ज़रूरत पूरा करने के लिए थोड़ा बहुत न्यूट्रिशन बाहर से देना पड़ता है, लेकिन मैं बाहर से जो न्यूट्रिशन इसमें देता हूँ वो भी जैविक ही देता हूँ। जैसे कि बायोविट एक्स होता है वो, और सागरिका सीविड एक्सट्रैक्ट होता है वो भी मैं इसमें देता हूँ। वो एक महीने के अंतर अंतर अल्टरनेट करके मैं, या कभी सागरिका दिया एक बार और नेक्स्ट बार मैं बायोविट एक्स, ऐसे करके मैं इसमें छिड़काव करता हूँ।
तो आप लोग भी कर सकते हो इसे। दोस्तों सबसे ध्यान देने वाला बात इसका है ये है कि अगर इस ये प्लांट आपका गार्डन में जितना बड़ा हो, जितना भी बड़ा क्यों हो ना जाए, आपको इसका इस प्लांट के साथ हैंड पोलिनेशन करना पड़ेगा। अगर आप इस प्लांट में हैंड पोलिनेशन नहीं किए तो इसका फ्रूट सेट नहीं होगा, ये तो हंड्रेड परसेंट गारंटी है। अगर होगा भी तो दो एक का अलावा बहुत ज़्यादा आपको आप अपने गार्डन में फ्रूट सेट नहीं कर पाओगे। दोस्तों मेरा ये जो प्लांट है ये इतना छोटा सा प्लांट में मैंने चार फुट इसमें सेट करवा दिया हूँ। वो एक इसका जो मेन कॉज है वो हैंड पोलिनेशन। दोस्तों हैंड पोलिनेशन का वीडियो में मैं लाऊंगा नेक्स्ट टाइम, तो आप लोग मेरे चैनल में बने रहेगा। दोस्तों बाकी इसमें मैं कभी-कभी फंगिसाइड भी स्प्रे कर देता, स्प्रे कर दिया करता हूँ इसमें। और इसके अलावा और कुछ अभी तक इसके साथ मैंने किया नहीं। और आप लोग देख सकते हो तो वही कितना सुंदर ग्रोथ है इस प्लांट का। वैसे एक बार वो तीन या चार महीने पहले इसमें रेड माइट्स का भी अटैक हुआ था, तब मैंने केमिकल जो पेस्टिसाइड होता है वो एक बार छिड़काव किया था। तो एक बार स्प्रे करने से ही प्लांट रोगमुक्त हो गया, तो बाकी और करना जो और करना नहीं नहीं पड़ा। तो अच्छा बात है ये। अगर आप जितना भी केमिकल फ्री अपना गार्डन कर सकोगे वो अपने अपने के लिए, खुद के लिए भी अच्छा है और नसर के लिए भी तो बहुत अच्छा ही है। तो थैंक यू दोस्तों मेरे साथ मेरे चैनल में बने रहने के लिए।